हेलो भाई, मेरा नाम अंकित कुमार और मैं इस वीडियो में बताएँगे कि कॉपी कैसे लिखा जाता है बिहार बोर्ड में। आप सब इस प्रकार के कॉपी लिखेंगे तो आप सबको जो राइटर है बहुत अच्छी तरह से नंबर देगा और नंबर को नहीं काटेगा। ये देखिए, सबसे पहले आप सब कॉपी में क्या लिखेंगे, ऊपर लिखिएगा बीच में खंड ब, खंड ब पूरा कॉपी का बीच में रहना चाहिए और थोड़ा तेजकार लिखिएगा, यानी कि तेज लिखिएगा मोटा कर कलम से, ठीक है, जिस प्रकार से यह लिखे हैं। अब नीचे क्या लिखेंगे, लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि आप सब दो नंबर का क्वेश्चन लिखेंगे तो वहाँ पर ऊपर लिख दीजिएगा लघु उत्तरीय प्रश्न। उसके बाद नीचे देखिए क्या लिखेंगे, नीचे इस प्रकार से खूब अच्छा आप सब मोटा कलम से पार कर डिजाइन बना सकते हैं, बीच में होना चाहिए, बीच में। और उसके बाद जैसे में क्वेश्चन आ जाएगा कि रासायनिक अभिक्रिया क्या है, तो आप सब क्या करेंगे, तो ये देखिए रासायनिक अभिक्रिया पूछेगा तो मान के चलिए मेरा आ गया कि रासायनिक अभिक्रिया क्या है, वह क्वेश्चन है एक नंबर, ठीक है। तो एक नंबर में क्या लिखेंगे, ये देखिए लिखेंगे यहाँ पर प्रश्न उत्तर संख्या। ये देखिए प्रश्न उत्तर में ना आधा त जो है वह नहीं छूटना चाहिए, प्रश्न उत्तर संख्या। उसके बाद जितना नंबर क्वेश्चन रहेगा वहाँ यहाँ पर क्वेश्चन नंबर लिख दीजिए। जैसे मान लीजिए कि मेरा एक नंबर है रासायनिक अभिक्रिया क्या है या रासायनिक अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, तो ये देखिए लिखेंगे नीचे, ये देखिए नीचे लिखेंगे रासायनिक अभिक्रिया जब कोई पदार्थ अकेले ही अन्य पदार्थ से, यानी कि जब कोई पदार्थ अकेले ही अन्य पदार्थ से प्रक्रिया करके, देखिए प्रक्रिया करके प्रक्रिया करके एक नए एक नए पदार्थ का निर्माण करता है, निर्माण करता है, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। मान लीजिए कि जैसे में जैसे में देखिए H plus H two plus O two, यानी कि एच टू, ये देखिए ये दो मिलकर एक का निर्माण कर दिया है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलाकर जल का निर्माण कर दिया है। ये देखिए इसी प्रकार से कॉपी आप सब लिखेंगे और यहाँ से इसी प्रकार से और थोड़ा बड़ बड़ और आप जितना ये जिसमें क्वेश्चन जो आप सबको पहले याद होगा उसी क्वेश्चन को लिखिएगा। और देखिए जैसे यहाँ पर लिखे हैं H two plus O two, यानी कि एच टू यानी कि जल बना दिया, ये क्या हुआ, जल हो गया। ये देखिए N A plus C L यानी कि नाइट्रोजन और क्लोरीन मिल के मिलेगा तो नमक का निर्माण करेगा, यानी कि एन ए सी एल। ये देखिए ये दो नंबर का क्वेश्चन आएगा ना तो आप सब ऐसे लिखिएगा। अब देखिए अब पाँच नंबर का क्वेश्चन के लिए क्या करेंगे, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। यहाँ पर पहले खूब अच्छा आप सब मोटा कर कर ये लाइन जो है बना दीजिएगा और यहाँ पर स्टार जैसे बना दीजिएगा कि ताकि कॉपी को अच्छा लगे दिखने में। अब देखिए लिखेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, यानी कि पाँच नंबर के, पाँच नंबर में क्वेश्चन के लिए क्या लिखेंगे, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जो कि अब क्वेश्चन आ जाएगा पाँच नंबर। मेरा कोई भी क्वेश्चन आ गया, मान लीजिए कि जिसमें साबुन बनाने का विधि आ जाएगा पाँच नंबर में, तो आप सब क्या करेंगे, तो लिखिएगा प्रश्न उत्तर संख्या पाँच, पाँच लिखकर खूब अच्छा ऐसे डिजाइन बना दीजिएगा कॉपी में, और ताकि राइटर को देख देखने में लगे कि यह एक कॉपी जो है बहुत अच्छी तरह से लिखे गया है, तो यह नंबर नहीं कटेगा।
हेलो। हाँ प्रणाम
ठीक है, अब देखिए तो इसी प्रकार से आप सब कॉपी जो है लिखेंगे ना तो आप सबको नंबर नहीं कटेगा। ठीक है, तो ये देखिए इस वीडियो को आप लोग को अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि उन लोग को भी अच्छा लगे, और आप सब इसी प्रकार से कॉपी लिख कर नंबर उठाइए।
का कर
टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए बहुत इम्पोर्टेंट इसी प्रकार से कॉपी लिखा जाता है।
धनिया गइल रहल।
ठीक है, ओके। और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो जुड़ जुड़िए, मेरा चैनल का नाम है रीजनिंग टेस्ट ए के सी। ठीक है, तो अब इसे वीडियो को आप लोग शेयर कर दीजिएगा।
कौनो काम रहल ओइसे।
ओके।